मान्ये सभा सदो, मान्ये उपसभा पती जी मान्ये सदर से गान, मैं दो चीजें आप से बताना चाहूंगा मैंने रिकॉर्ड चेक किया, मैं आप में से कोई भी व्यक्ति पॉइंट ओडर उठाता है उसको वही महत्व है, जो अपने इहां परंपरा है राजसभा के कामकाज में जब इस्तिती समानी हुई तो मान्या अनन जी को मैंने बुलाया है ये रिकॉर्ड पे है, मान्या अनन जी ने एलोपी की तरफी सहरा किया कि वो बोलेंगे, ये रिकॉर्ड पे है तो मैं वोई स्थिति स्पस्ट करना चाहता हूँ कि जब इस्थिति समानने हुई हाउस में, हाउस अब ओर्डर में आया, तो मैंने पॉइंट ओफ ओर्डर के लिए मौका दिया है, दूसरी बात, मानि एलोपी बोल लहे थे, रिकॉर्ड में आप देखें, इस सदन की बड़ वर्सों से परंपरा रही है कि लिडर आफ हाउस और लिडर आफ अपोजिशन बोलते हैं, तो कोई टिका टिक पड़ी नहों, उनके बोलने के दावरान भी, आप रिकॉर्ड निकाल कर देखें, सोर होने लगा, तो सदन की परंपरा हम बनाए रखें, बड़े महत्पुन व इसमें मानी एलोपी की बड़ी भूमिका है, सारे सदन के लोगों की भूमिका है, मैं पुना आगरता हूं कि वो अपनी बात पूरी करें, और आप से पेक्षा करता हूं कि इस सदन की उच्छे सदन हम कहते हैं, एल्डर साउस कहते हैं, कम से कम उस परंपरा को बनाया रखे कि लिडर अफ हाउस बोलने और लिडर अपोजिशन बोलने तो हम ध्यान से सुने, प्लीज, सर, मैं निविदिन कर रहा था कि गटना हुई जिसकी हम सब निंदा करते हैं, चाहे विपक्ष के लोग हूं या सताधारी पार्टी के हूं, लेकिन इस गटना पर पूरे दुनि दुनिया में चर्चा हो रही है, और हमारे यहां पार्लिमेंट शुरू होगी और इस पे चर्चा नहों, इसके बारे में हम कुछ नह कहें, तो ये बड़ा अटपटा लगेगा, पूरी दुनिया भी देखती है, कि हम तो यहां बोल रहे हैं, और भारत का सदन नहीं बोल ल है, तो हमने सरकार से बताया है, कि कोई यहां एक दूसरे पर कोई हमला करने की बात नहीं है, हम सब चाहते हैं, जितने विपक्ष के लोग हैं, कि जो कुछ भी हुआ, बहुत दुख की बात हुई, मैं देख रहा था, कल उमर, चाहे वो किसी समधाय के हूँ, किसी धर्म के ह वो हिंदुस्तानी थे, इनसान थे, हमारे भाई थे, वो किसी भी धर्म का, मैं उनकी उमर देख रहा था, आयू देख रहा था, चुबीस साल से और पहनती साल के बीच में नबे परसंट, तो अब अन्दाजा लगाईए, कि देश का कितना नुक्सान हुआ है, संपती तो अलग छोड़िये, दुकाने अलग छोड़िये, लेकि हमारे जो भाई बच्चे, चाहे उस तरफ के हों, इस तरफ के हों, किसी धर्म के हों, हमारे बच्चे चले गए, तो ये एक बहुत ऐसा विशे है, जिसके हमें चर्चा करनी चाहिए, हमें लड़ाई नहीं करनी है, कि नहीं समझता हूं कि यहां कोई भी पार्टी या कोई भी ऐसा नेता हो, जो तेल डालके जाएगा, यहां जो भी होगा लेड़ा, वो जिम्हदार आदमी है, वो पानी और मिटी डालके ही जाएगा, और हालात लोगों से पील करने की कोशिश करेगा, कि हालात दुबारा से इस तरह से नहों, अफाओं पर यकीन न करें, और सभी समधायों को, सभी धर्मों को, प्यार मुप्बच से, एकटे से, हजारों सालों से रहते आए हो, और हजारों साल हमें जब तक ये दुनिया है, एकटे रहना है, तो इस तरह का वातावरं हमें बनाना है, लेकिन अगर इस पे भी अगर कोई शंका होती है तो मैंने समझता हूँ कि कोई विपक्ष का इतना इर्स्पांसिबल आदमी है कि वो इस पर आग डालने की कोशिश करेगा तो मैं सरकार से यही निवी दिन करूँगा वो इशू आज है सरदर्द आज है और हम कहेंगे कि एक हफ़ते के बाद तुम दवा खाओ तब तक तो अपने आप से ठीक होगा हम पहले ही बहुत लेट हुए हैं हमको पहले ही कल ही पहली फुरसत में उसी से चर्चा शुरू करनी चाहिए और जैसे मैंने कहा कि हम रिस्पंसिबल जितने भी अपोजिशन यहां बैटे हैं सब रिस्पंसिबल लोग रहें सब जानते अपनी अपनी जिमेवारी को पार्टी की जिमेदारी को भी अपनी सदन की जिमेवारी को और देश के परती हमारी और समाज के परती हमारी जो जमेदारी है उसको सभी जानते हैं अगर हम अभी एक हफ़ते के बाद चर्चा करेंगे तो ये फिर दस दिन बाद बारान दिन बाद फिर एक नान इशू नान इवन्ट रहेगा वो अलगेगा कि पूरी दुनिया ने कंसर्म प्रगिट किया और हमने तो यहां काईदे से तो कल हमने स्पोर्ट्समें को हमेशा उनका समान रखने के लिए हम चर्चा करते हैं का बलके मैं तुझ कहूंगा मानिये डिप्टी चेर्मेंड से देर तो हो गई अभी भी कोई देर नहीं हुए कि कल हम उन जिन लोगों को जो मारेगे हैं इन दंगु मैं तकरिमें चालीस 47 47 उनके प्रती तो अपनी सद्भावना यहां दिखानी चाहिए उनको दिखान कि जो भी घटना में मारेगे बहुत बुरा हुआ और उनके प्रती उनकी आत्मा के प्रती हमको भी करना चाहे तो हमको पार्लिमेंटेरियन्स को इस तरफ के या इस तरफ के अपनी जिमेदार को पूरा करना चाहिए। लिडर अफ पॉजिशन ने भी कहा। चुकि माननिय चेर्मेन साब से इस बात पर परामर्स करना होगा, आप सब जानते हैं। वो माननिय चेर्मेन साब से बात करके इसकी तिथी निर्धारित करने के लिए दोनों पक्ष्याम सहमती हैं। और इसका सचमुच बहुत दुखत घटना है। इसके बारे में चेर्मेन साब ने बार-बार कहा है कि इस पर चर्चा होनी चाहिए। एक आग्रह है आपके माध्यम से कि नेता सदन नेता प्रतिपक्ष जब दूनों एक ही मत के हैं तो चर्चा आरंब करें। यह आप माननी है सभापती महोदे को बताते हैं। जरूर आपकी भावना आप लोग। कल सुबा आप आरंब करें। ग्यारा बजे से चर्चा हो देश सुने और सब कुछ ठीक हो यही हम चाहिए। जरूर तो क्या हम लोग इस बिल पे चर्चा करें और पहले वही चाहिए। सुबा हो जाएं और जितनी देर तक चर्चा बने उसके बाद हमें कोई पापती नहीं अगर हम घंटा बर बैठेंगी भी तुसको चर्चा को पास करें। प्लेस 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 वो पहें जी सर। सर एक बहुत अच्छे वातारण में माने नेता प्रतिपक्ष और हमारे सदन के नेता ने बात करी है। आपने भी शुरू में जो सदन के प्रती गरिमा की और सदन के नियमों की बात करी थी उसको सदस्योंने बहुत धहरे पुरुवक लिया है इस सदन की ये परंपरा है कि रूल 258 में जो चेयर निर्ने देती है वो फाइनल होता है अगर सदन को हम पूरे लोगतांत्रिक तरीके से चलाना चाहते हैं तो हम सदन के चेयर को ये फोर्स ना करें कि कब करें ये विशे चेयर के निर्ने पे छोड़ें और तभी हम सदन धंसे कर सुटा है अगर सदन के चेयर करें ये अगर चाहते है आप जानते हैं डॉक्टर के सराओ जी मानिये चेयर्मन से प्रामर्स के बाद ही ये बाद कर सकते हैं तिल दें ये अज़ें प्रेपर ले नहीं हुआ था आपका आप है रिपोर्ट अव देपार्टमें रिलेटेड पार्लिमेंटरी स्टेंडिंग कमीटी ओन अर्बन देवलप्मेंट श्री संजय सिंग मौदे मैं आज की कारे सूची में मेरे नाम के आगे सूची बद्ध सहरी कारे मंत्राले अवसान मंत्राले के अनुदानों को और मांगों को 2020 के संबंद में सहरी विकास संबंदी स्थाई समिती 2019-2020 सत्रवी लोकसभा द्वारा प्रतिवेदन सभा पतल पर रखता हूँ जा संतर जा जा तिल 11 विट्स देडर्ड है लोकसभा फिर से अनुड पर प्रतिवेदानित नी पर रखता हूँ झाल झाल